जुगनू के बारे में तो आप सब जानते ही होंगे अरे हाँ वही जुगनू जिसके पीछे हम सब बच्पन के दिनों में भागते और खेलते रहते थे लेकिन उस समय हमने ये कभी नहीं सोचा होगा कि आखिर जुगनू चमकते क्यों है जी हाँ हम सभी लोगों को पता है कि रात के अंधेरे में हम लोग गर्मियों में देखते हैं कि कोई एक छोटा सा कीड़ा चमक रहा होता है जिसका नाम है जुगनू जुगनू के अंदर एक अलगी तरह की रोशनी होती है जिसको देखकर सब लोग उसकी पकड़ने की भी कोशिश करते रहते हैं और जानने की कोशिश करते हैं कि आखिर उसके अंदर ऐसा क्या है जो की चमक रहा है तो हम आपको बता दें कि जुगनू के चमकने के पीछे उनका मुख्य उद्देशे अपने साथी को अकरशित करना अपने लिए भोजन तलाशना होता है ये जुगनू आजकल शहरों में कम ही दिखाई देखते हैं जबकि इन्हें ग्रामीर इलाकों में बड़ी संख्या में देखा जा सकता है साल 1660 में इस चमकने वाले कीट यानी कीडे की खुझ बैग्यानिक रॉबर्ट वायल ने की थी जबकि पहले ये माना जाता था कि जुगनू के शरीर में फासफोरस होता है जिसकी वज़स से ये चमकते हैं लेकिन इटली के बैग्यानिकों ने साबित किया कि जुगनू की चमक फासफोरस से नहीं बलकि लोसी फेरस नाम के प्रोटीनों के कारण होता है आपको बता दें कि जुगनू की चमक का रंग हरा, पीला, लाल तरह का होता है और ये अधिकांश रात के समय में ही चमकते हुए दिखाई देते हैं देखने में ये एकदम पतले और दो पंक वाले होते हैं अधिक दोशनी से चमकने वाले जुगनू अधिकांश, बेश्टिंडीज और दक्षडी अमेरिका में पाय जाते हैं ये जंगलों में पेडों की छाल में अपने अंडे देते हैं आपको बता दें कि मादा जुगनू के पंक नहीं होते हैं इसलिए वो एक ही चमकते हैं जबकि नर जुगनू उड़ते हुए चमकते रहते हैं और यही कारण है जिससे उन्हें आसानी से पहचाना जा सकता है नेक्स्ट नाइन स्प्रिचूल की रिपोर्ट झाल